रात को सोने से पहले नारियल की दो बूंद ऐसे लगाना, आपके चेहरे पे जितनी भी jhaiya हैं या फिर आपके चेहरे पे दाग धब्बे हैं, आपके चेहरे पे बहुत ज़्यादा ड्राइनेस रहता है और सर्दियों में तो बहुत ज़्यादा हमारी स्किन ड्राई हो जाती है, तो उसे ठीक करना चाहते हैं तो नारियल तेल को आप रात को इस तरह से लगा लेंगे ना तो आपके चेहरे पे जितनी भी jhaiya हैं या फिर दाग धब्बे हैं, आपके चेहरे पे बहुत ज़्यादा ड्राइनेस है, आपकी स्किन बहुत ज़्यादा रूखी सूखी रहती है, तो कुछ इस तरह से आपको नारियल तेल लगाना है। इससे आपके चेहरे की हर प्रॉब्लम दूर हो जाएगी, आपकी स्किन बहुत ज़्यादा Glow करेगी, साथ में आपके चेहरे की जो प्रॉब्लम है वो भी दूर होने वाली है। तो बहुत ही अच्छी रेमेडी है, इसे लगाइएगा ज़रूर। अगर आप भी अपने चेहरे पे Glow लाना चाहते हैं, अपने चेहरे के दाग धब्बों को दूर करना चाहते हैं, झाइयों को दूर करना चाहते हैं, तो इस रेमेडी को यूज़ करना, इससे आपके चेहरे की हर प्रॉब्लम दूर होने वाली है। बहुत ही अच्छी रेमेडी है, सिर्फ आपको इसे नाइट में ही लगाना है और इससे आपकी स्किन काफ़ी अच्छी हो जाएगी। तो इसे बनाना कैसे है, लगाना कैसे है वो देख लेते हैं। बहुत आसान है इसे बनाना। तो चलिए देखते हैं इस रेमेडी को किस तरह से बनाना है, किस तरह से लगाना है। इसे बनाने के लिए सबसे पहले आपको लेना है आधा चम्मच नारियल का तेल। नारियल का तेल जो है हमारे चेहरे की झाइयों को दूर करता है, हमारी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई हो हो जाती है उसे मॉइस्चराइज़ करता है और हमारी स्किन पे बहुत अच्छा Glow लाता है। हमारे चेहरे के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है नारियल का तेल। हमारी स्किन पे जो झुर्रियाँ आ जाती है तो उसे भी ठीक करता है, क्योंकि ड्राई स्किन वालों को झुर्रियाँ बहुत जल्दी आती है। हमारी स्किन ड्राई होती है तो झुर्रियाँ भी आ जाती है। तो इस रेमेडी से आपके चेहरे की झुर्रियाँ भी ठीक होने वाली है। बहुत अच्छी home remedy है। तो यहाँ पे आधा चम्मच मैंने नारियल का तेल लिया है और नारियल तेल लेने के बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ पतंजलि का बादाम तेल। तो ये जो बादाम का तेल है बहुत अच्छा है, मुझे यही सूट करता है। वैसे तो मैंने इसी का यूज़ किया है, कोई और लाके यूज़ नहीं किया है। तो मेरी स्किन को ये काफ़ी अच्छा सूट करता है और ये बादाम का तेल जो है हमारे चेहरे के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है और इससे हमारे स्किन पे जो झुर्रियाँ आती है, दाग धब्बों की प्रॉब्लम होती है, हमारे चेहरे पे जो jhaiya आ जाती है वो भी ठीक हो जाती है। तो यहाँ पे मैंने नारियल का तेल लेने के बाद बादाम का तेल लिया है आधा चम्मच। उसके बाद यहाँ पे मैं ले रही हूँ एक चम्मच शहद। तो फ्रेंड्स, शहद जो है ना हमारी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। ये हमारे चेहरे को मॉइस्चराइज़ करता है, झुर्रियों को दूर करता है, हमारे चेहरे पे बहुत अच्छा Glow लाता है, दाग धब्बों को दूर करता है। तो शहद से हमारी स्किन काफ़ी सॉफ्ट हो जाती है, जितना भी ड्राइनेस होता है वो भी दूर हो जाता है। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच शहद ले लिया है और आपको भी एक चम्मच शहद लेना है। उसके बाद यहाँ पे मैं ले रही हूँ थोड़ा सा लेमन का रस। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने आधा कटा हुआ लेमन लिया है और इसका थोड़ा सा रस लेना है। लेमन के अंदर विटामिन सी होता है और ये हमारे चेहरे पे जितने भी दाग धब्बे jhaiya होती है उन्हें दूर करके हमारे कलर को फेयर बनाता है।
तो बिल्कुल थोड़ा सा लेमन का रस ले रही हूँ। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है, आपके, आपको लेमन सूट नहीं करता है तो आप इसे स्किप कर सकते। तो लेमन का रस जो है ना सभी स्किन को सूट नहीं करता है। जिनकी स्किन सेंसिटिव होती है तो उन्हें सूट नहीं करता है, तो कोई बात नहीं है, आप इसे स्किप कर देना। उसके बाद आपको इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है। अगर आपको ऑरेंज का जूस सूट करता है, अभी ये संतरे आ रहे हैं मार्केट में, तो आप वहाँ से संतरा लाके उसका रस ले सकते हैं थोड़ा सा, अगर आपको लेमन सूट नहीं करता तो। अगर नहीं है, दोनों ही चीज़ नहीं है, तो आप इन सबको मिक्स कर लीजिए, कोई ज़रूरत नहीं है इन लेमन को और ऑरेंज के रस को डालने की। आप शहद, कोकोनट ऑयल और बादाम का तेल, इन तीनों को अच्छे से मिक्स करके पूरे चेहरे पे लगा सकते हैं। तो कुछ इस तरह से अच्छे से मिक्स करना है। थोड़ा सा टाइम लगेगा क्योंकि सर्दी का टाइम है और कोकोनट ऑयल जो है ना जम जाता है, तो आपको अच्छे से मिक्स करना है। अच्छे से जब मिक्स करेंगे ना तो बिल्कुल क्रीम की तरह बनेगा। बहुत अच्छी रेमेडी है, एक बार ट्राई करेंगे तो बहुत अच्छा आपको फ़र्क नज़र आएगा। आपके चेहरे की स्किन जो है ना बहुत अच्छी हो जाएगी, जितना भी ड्राइनेस है वो दूर हो जाएगा, jhayiyan हैं, daag dhabbe हैं आपके चेहरे पे तो वो भी दूर हो जाएंगे। अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा और मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया, आप देख सकते हैं बिल्कुल क्रीम की तरह बन चुकी है। और इसी को अपने चेहरे पे लगाना है। किस तरह से लगाना है बहुत आसान है। तो इसे लगाना, लगाने से पहले अपने फेस को वॉश करना है, उसी के बाद लगाना है। बहुत अच्छी रेमेडी है। जब भी आप नाइट में सोने जाएं तो आप इस रेमेडी को यूज़ कर लीजिए, इससे आपकी स्किन काफ़ी अच्छी होने वाली है। तो मैंने कुछ इस तरह से इसे मिक्स कर लिया है और चलिए इसे लगा लेते हैं। लगाने से पहले फ्रेंड्स, आज का वीडियो अगर थोड़ा सा भी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, बेल आइकन पे भी प्रेस कीजिएगा ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूँ उसे आप सबसे पहले देख पाएँ। तो चलिए फटाफट से इसे लगा लेते हैं पूरे चेहरे पे। तो इसे लगाना भी बहुत आसान है। जब भी आप नाइट में सोने जाएं तो उससे पहले अपने फेस को अच्छे से साफ़ कर लें, अच्छे से चेहरे को धो लें। उसके बाद ये आपको लगाना है, थोड़ा-थोड़ा अपने चेहरे पे लगा के, जैसे हम क्रीम लगाते हैं बिल्कुल वैसे लगाना है। पूरे चेहरे पे आपको मसाज करनी है, ऊपर की तरफ हल्के हल्के हाथों से अच्छे से मसाज करनी है, जिससे आपकी स्किन बहुत अच्छी हो जाएगी। आपकी स्किन पे जितनी भी झुर्रियाँ हैं, jhayiyan हैं, daag dhabbe हैं, आपके चेहरे पे बिल्कुल भी ग्लो नहीं है, तो सभी प्रॉब्लम आपके चेहरे की ठीक होने वाली है। आपकी स्किन काफ़ी अच्छी होने वाली है और जितना भी ड्राइनेस है आपके चेहरे पे वो भी दूर हो जाएगा। दाग धब्बों की, झाइयों की तो प्रॉब्लम दूर होगी, साथ में आपके चेहरे पे फेशियल जैसा ग्लो आने वाला है। तो आपको अच्छे से मसाज कर लेना है और मसाज करने के बाद आपको इसे ऐसे ही पंद्रह मिनट के लिए छोड़ देना है, ज़्यादा देर नहीं रखना है क्योंकि शहद की वजह से हमारा स्किन जो है ना थोड़ा चिपचिपा हो जाता है। तो आपको क्या करना है, इसे पंद्रह मिनट ऐसे ही लगा रहने दें। उसके बाद आपको हल्का सा गुनगुना पानी लेना है और उसी के अंदर आपको क्या करना है, जो या तो आपके पास कॉटन का तौलिया होना चाहिए या फिर आप कोई भी रुमाल ले लें और गीला करके उसी से अपने फेस को साफ़ करना है। तो पानी गुनगुना होगा तो सही रहेगा। वैसे भी सर्दी का मौसम है तो ठंडा पानी नहीं लेना है, गुनगुने पानी से अपने फेस को साफ़ करना है। तो आपको कोई भी गीला कपड़ा लें और कोई भी गीला कपड़ा जो आपके पास हो उसी से आपको अपने फेस को साफ़ कर लेना है। कुछ इस तरह से साफ़ करना है, आपकी स्किन काफ़ी सॉफ्ट हो जाए। अपने फेस को धोना बिल्कुल भी नहीं है, इस बात का ध्यान रखिएगा। अच्छे से फेस को साफ़ कर ले गीले कपड़े से और उसके बाद ऐसे ही लगा रहने दे। पूरी नाइट आपको ऐसे ही लगा रहने देना है। इससे आपकी स्किन बहुत अच्छी होने वाली है, आपके चेहरे पे जितनी भी प्रॉब्लम है वो दूर होने वाली है। आपकी स्किन पे जितनी भी झुर्रियाँ हैं, daag dhabbe हैं वो दूर हो जाएंगे, आपकी स्किन काफ़ी सॉफ्ट हो जाएगी और आप देखेंगे कि आपकी चेहरे पे जितना भी चिपचिपापन था वो निकल जाएगा और एक्स्ट्रा ऑयल जो है ना वो भी निकल जाएगा, आपकी स्किन काफ़ी सॉफ्ट हो जाएगी और आपके चेहरे की जो प्रॉब्लम है वो दूर हो जाएगी। तो आप भी इस रेमेडी को यूज़ करना। आज का वीडियो अगर थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना। आप इसे रोज़ लगाना शुरू कर दीजिए, हर एक हफ्ते में ही आपके चेहरे पे बहुत अच्छा फ़र्क आएगा। तो आप इस रेमेडी को यूज़ करना, वीडियो को लाइक करना, चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।